जय श्री राधा कृष्ण भगवान जी की जय, कार्तिक मास की जय, रमा एकादशी व्रत की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। कार्तिक मास का पावन समय चल रहा है और कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की रमा एकादशी का व्रत अब आने वाला है। तो आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की रमा एकादशी के व्रत की कथा, उसकी विधि और उसका महात्म्य कि किस विधि से रमा एकादशी का व्रत किया जाता है और उसके साथ ही रमा एकादशी के व्रत का शुभ मुहूर्त भी हम आपको यहाँ पर बताएंगे और रमा एकादशी के व्रत की पारणा का शुभ मुहूर्त भी हम यहाँ पर आपको बताएंगे। हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों में एकादशी के व्रत की बहुत अधिक महिमा बताई गई है और जो रमा एकादशी का व्रत है उसकी महिमा तो वैसे भी बहुत अधिक है। रमा एकादशी का नाम माता महालक्ष्मी के नाम के ऊपर पड़ा है। माता महालक्ष्मी का एक नाम रमा भी है, इसलिए जो भक्त रमा एकादशी का व्रत रखते हैं उनके जीवन में कभी धन संपत्ति की कमी नहीं आती। माता महालक्ष्मी सदा उन पर कृपा करती हैं, उनको सभी तरह के सुख संपत्ति आनंद प्राप्त होते हैं। इस व्रत के प्रभाव से उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। मनुष्य जीवन में हम जो कुछ भी भगवान से चाहते हैं वो इस व्रत के करने से मिल जाता है और इस व्रत के करने से पहले के सभी पापों का नाश हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम रमा एकादशी से संबंधित सारी जानकारियां हम यहां पर आपको देने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता रहे हैं कि इस वर्ष 2021 में रमा एकादशी व्रत 1 नवंबर 2021 दिन सोमवार को है। रमा एकादशी का व्रत इस वर्ष 1 नवंबर दिन सोमवार को है। वैसे तो एकादशी तिथि का शुभारंभ 31 अक्टूबर 2021 दिन रविवार को दोपहर दो बजकर सत्ताईस मिनट से हो जाएगा और एकादशी तिथि का समापन 1 नवंबर 2021 दिन सोमवार को दोपहर एक बजकर इक्कीस मिनट पर हो जाएगा। एकादशी का व्रत उस दिन रखा जाता है जिस दिन सुबह सूर्य निकलने के समय एकादशी तिथि हो, तो वो 1 नवंबर दिन सोमवार को ही है। 1 नवंबर दिन सोमवार को रमा एकादशी का व्रत रखा जाएगा और रमा एकादशी के व्रत की पारणा 2 नवंबर दिन मंगलवार सुबह छह बजकर चौंतीस मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर छियालीस मिनट के बीच में की जा सकती है। व्रत की पारणा अर्थात जिसको व्रत खोलना कहा जाता है वो 2 नवंबर दिन मंगलवार को सुबह छह बजकर चौंतीस मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर छियालीस मिनट के बीच में की जा सकती है। इस समय के बीच में व्रत को खोला जा सकता है। तो अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि रमा एकादशी का व्रत जो कोई भक्त रखना चाहे उसकी कौन सी विधि है, किस विधि से रमा एकादशी का व्रत रखा जा सकता है कि जिससे महालक्ष्मी माँ हम पर प्रसन्न हो। रमा एकादशी के व्रत को रखने से महालक्ष्मी माँ अपने भक्तों पर अनंत कृपा करती हैं। जो भक्त रमा एकादशी का व्रत रखते हैं उनके घर में धन संपत्ति की कोई कमी कभी नहीं रहती, इसलिए रमा एकादशी का व्रत अवश्य करना चाहिए। तो जिस भक्त ने रमा एकादशी का व्रत रखना हो उसको ये चाहिए कि दशमी तिथि को सायंकाल तक भोजन कर लें। रमा एकादशी का व्रत दशमी तिथि से आरंभ हो जाता है। दशमी तिथि को सायंकाल तक भोजन कर लेना चाहिए। उसके पश्चात अगर कुछ आपने खाना हो, दशमी तिथि को सायंकाल के बाद आप कुछ खाना चाहें तो आप फल खा सकते हैं, दूध पी सकते हैं, लेकिन दशमी तिथि को सायंकाल के बाद भोजन नहीं किया जाता। और उसके पश्चात अगले दिन अर्थात रमा एकादशी के व्रत के दिन प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात व्रत का संकल्प लें, भगवान से प्रार्थना करें, महालक्ष्मी माँ से प्रार्थना करें कि हे महालक्ष्मी माँ, हे प्रभु श्री नारायण जी, आपकी कृपा से रमा एकादशी का व्रत रखने जा रहा हूँ, आप अपनी कृपा से मेरे व्रत को सफल बनाना। इस प्रकार भगवान से प्रार्थना करें और भगवान जी के पूजन के समय पूरी श्रद्धा भावना रखें। रमा एकादशी का व्रत माता महालक्ष्मी जी की कृपा को प्राप्त करने के लिए रखा जाता है, इसलिए महालक्ष्मी माँ जी का पूजन भगवान श्री नारायण जी के साथ करना चाहिए। साथ ही तुलसी माता का पूजन भी अवश्य करें। भगवान के पूजन के समय पूजा में धूप, दीप, नैवेद्य, फल फूल इत्यादि होने चाहिए और भगवान श्री नारायण जी को हो सके तो पीले वस्त्र धारण करवाएं, पीले फूलों से उनकी पूजा करें। रमा एकादशी के व्रत के दिन का यही विधान बताया गया है। व्रत के दिन आप भगवान के मंगलमय नामों का अधिक से अधिक जाप करें। जितना आप भगवान के मंगलमय नामों का जाप करेंगे उतना भगवान की अनंत कृपा होगी। रमा एकादशी के व्रत के दिन अगर आप चाहें तो एक समय व्रत वाला भोजन कर सकते हैं। एकादशी के व्रत वाला भोजन आप एक समय कर सकते हैं, बाकी समय आप दूध या फल ले सकते हैं। कुछ भक्त दूध पीकर और फल खाकर इस व्रत को रखते हैं, तो ये आपके अपने मन के ऊपर निर्भर करता है। जैसे आपकी शरीर की सामर्थ्य है उसी विधि से आप व्रत रखें। आप एक बार एकादशी के व्रत का भोजन भी कर सकते हैं या दूध और फल लेकर भी व्रत रख सकते हैं। ये आपकी अपनी मर्जी के ऊपर निर्भर करता है। इसके पश्चात बात आती है कि रमा एकादशी की रात्रि में आपने भगवान की प्रसन्नता के लिए जागरण करना है। रात्रि जागरण में भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी के नाम का संकीर्तन किया जा सकता है, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी के नाम का जाप किया जा सकता है, भगवान श्री राधा कृष्ण जी के नाम का संकीर्तन, भगवान के मंगलमय नामों का आप जाप कीजिए। इससे महालक्ष्मी माँ अनंत कृपा करती हैं।
रमा एकादशी के व्रत की रात्रि में जिसने भगवान का संकीर्तन किया, भगवान के मंगलमय नामों का जाप किया, उसको जीवन भर धन की कमी कभी नहीं रहती। ऐसा महालक्ष्मी माँ जी कृपा करती हैं। इसलिए रात्रि संकीर्तन, रात्रि में भगवान के मंगलमय नामों का जाप अवश्य करना चाहिए। तो ये रमा एकादशी के व्रत की विधि हमने आपको बताई है। तो अब हम आपको सुनाने जा रहे हैं कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की रमा एकादशी के व्रत की कथा कि जिस कथा को सुनकर भगवान की अनंत कृपा मिलती है। वह कथा इस प्रकार है। युधिष्ठिर जी महाराज भगवान श्री कृष्ण जी से कहने लगे हैं, हे जनार्दन, मुझ पर आपका अत्यंत स्नेह है, अतः कृपा करके बताइए कि कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष में कौन सी एकादशी होती है। भगवान श्री कृष्ण जी कहने लगे हैं, हे राजन, कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष में जो परम कल्याणमयी एकादशी होती है वह रमा के नाम से विख्यात है। रमा परम उत्तम है और बड़े बड़े पापों का नाश करने वाली है। पूर्व काल में मुचुकुंद नाम से विख्यात एक राजा हो चुके हैं जो भगवान श्री विष्णु जी के भक्त और सत्य प्रतिज्ञ थे। निष्कंटक राज्य का शासन करते हुए उस राजा के यहाँ नदियों में श्रेष्ठ चंद्रभागा कन्या के रूप में उत्पन्न हुई। राजा ने चंद्रसेन कुमार शोभन के साथ उसका विवाह कर दिया। एक समय की बात है, शोभन अपने ससुर के घर आए। उनके यहाँ दशमी का दिन आने पर समूचे नगर में ढिंढोरा पिटवाया जाता था कि एकादशी के दिन कोई भी भोजन ना करे, कोई भी भोजन ना करे। यह डंके की घोषणा सुनकर शोभन ने अपनी प्यारी पत्नी चंद्रभागा से कहा कि हे प्रिय, अब मुझे इस समय क्या करना चाहिए, इसकी शिक्षा दो। चंद्रभागा कहने लगी हैं कि हे प्रभु, मेरे पिता के घर पर तो एकादशी को कोई भी भोजन नहीं कर सकता। हाथी, घोड़े, हाथियों के बच्चे तथा अन्य पशु भी अन्न, घास तथा जल तक का आहार भी नहीं करने पाते, फिर मनुष्य एकादशी के दिन कैसे भोजन कर सकते हैं? हे प्राणनाथ, यदि आप भोजन करेंगे तो आपकी बड़ी निंदा होगी। इस प्रकार मन में विचार करके अपने चित्त को दृढ़ कीजिए। शोभन ने कहा, हे प्रिय, तुम्हारा कहना सत्य है, मैं भी आज उपवास करूंगा। देव का जैसा विधान है वैसा ही होगा। इसके पश्चात की कथा का वर्णन करते हुए भगवान श्री कृष्ण जी महाराज युधिष्ठिर से कहने लगे हैं, इस प्रकार दृढ़ निश्चय करके शोभन ने एकादशी के व्रत के नियम का पालन किया। रमा एकादशी के व्रत को उसने रखा। क्षुधा से उनके शरीर में पीड़ा होने लगी, अतः वे बहुत दुखी हुए हैं। भूख की चिंता में पड़े पड़े सूर्यास्त हो गया। रात्रि आई जो हरि पूजा परायण तथा जागरण में आसक्त वैष्णव मनुष्यों का हर्ष बढ़ाने वाली थी, परंतु वही रात्रि शोभन के लिए अत्यंत दुखदायिनी हुई। सूर्योदय होते होते उनका प्राणांत हो गया।
राजा मुचुकुंद ने राजोचित काष्ठों से शोभन का दाह संस्कार करवाया है। चंद्रभागा पति का पारलौकिक कर्म करके पिता के ही घर पर रहने लगी। हे राजन, रमा नामक एकादशी के व्रत के प्रभाव से शोभन मंदराचल के शिखर पर बसे हुए परम रमणीय देवपुर को प्राप्त हुआ है। वहां शोभन द्वितीय कुबेर की भांति शोभा पाने लगा। राजा मुचुकुंद के नगर में सोम शर्मा नाम से विख्यात एक ब्राह्मण रहते थे। वे तीर्थ यात्रा के प्रसंग से घूमते हुए कभी मंदराचल पर्वत पर गए। वहां उन्हें शोभन दिखाई दिया। राजा के दामाद को पहचान कर वे उनके समीप गए हैं। शोभन भी उस समय द्विज श्रेष्ठ सोम शर्मा को आया जानकर शीघ्र ही आसन से उठकर खड़े हो गए और उन्हें प्रणाम किया है। फिर क्रमशः अपने ससुर राजा मुचकुंद का, प्रिय पत्नी चंद्रभागा का तथा समस्त नगर का कुशल समाचार पूछा है। सोम शर्मा ने कहा, हे राजन, वहां सबकी कुशल है। यहाँ तो अद्भुत आश्चर्य की बात है। ऐसा सुंदर और विचित्र नगर तो कहीं किसी ने भी नहीं देखा होगा। बताओ तो सही, तुम्हें इस नगर की प्राप्ति कैसे हुई? शोभन कहने लगे हैं, हे ब्राह्मण देव, कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष में जो रमा नाम की एकादशी होती है, उसी का व्रत करने से मुझे ऐसे नगर की प्राप्ति हुई है। हे ब्राह्मण, मैंने श्रद्धाहीन होकर इस उत्तम व्रत का अनुष्ठान किया था, इसलिए मैं ऐसा मानता हूँ कि यह नगर सदा स्थिर रहने वाला नहीं है। आप मुचुकुंद की सुंदरी कन्या चंद्रभागा से यह सारा वृतांत कहिएगा। शोभन की ये बात सुनकर सोम शर्मा ब्राह्मण मुचुकुंदपुर में गए हैं और वहां चंद्रभागा के सामने उन्होंने सारा वृतांत कह सुनाया। सोम शर्मा कहने लगे हैं, हे शुभे, हे पुत्री, मैंने तुम्हारे पति को प्रत्यक्ष देखा है तथा इंद्रपुरी के समान उनके दुर्धर्ष नगर का भी अवलोकन किया है। वे उसे अस्थिर बतलाते थे, तुम उसको स्थिर बनाओ। चंद्रभागा ने कहा है, हे ब्राह्मण देव, मेरे मन में पति के दर्शन की लालसा लगी हुई है, आप मुझे वहां पर ले चलिए, मैं अपने व्रत के पुण्य के प्रभाव से उस नगर को स्थिर बनाऊंगी। इतनी कथा सुनाने के पश्चात भगवान श्री कृष्ण जी महाराज राजा युधिष्ठिर से कहने लगे हैं कि हे राजन, चंद्रभागा की बात सुनकर सोम शर्मा उसे साथ लेकर मंदराचल पर्वत के निकट वामदेव मुनि के आश्रम पर गए हैं। वहां ऋषि के मंत्र की शक्ति तथा एकादशी के सेवन के प्रभाव से चंद्रभागा का शरीर दिव्य हो गया तथा उसने दिव्य गति प्राप्त कर ली। इसके बाद वह पति के समीप गई। उस समय उसके नेत्र हर्षोल्लास से खिल रहे थे। अपनी प्रिय पत्नी को आई देखकर शोभन को बड़ी प्रसन्नता हुई। उन्होंने उसे बुलाकर अपने वाम भाग में सिंहासन पर बैठाया है। तदनंतर चंद्रभागा ने हर्ष में भरकर अपने प्रियतम से यह प्रिय वचन कहा है, हे नाथ, मैं हित की बात कहती हूँ, इसे आप श्रद्धा से सुनिए, इसे आप ध्यान से सुनिए। पिता के घर में रहते समय जब मेरी अवस्था आठ वर्ष से अधिक की हो गई थी, तभी से लेकर आज तक मैंने जो एकादशी के सब व्रत किए हैं और उनसे मेरे भीतर जो पुण्य संचित हुआ है, उसके प्रभाव से यह नगर कल्प के अंत तक स्थिर रहेगा तथा सब प्रकार के मनोवांछित वैभव से सदा समृद्धिशाली बना रहेगा। इतनी कथा सुनाकर भगवान श्री कृष्ण जी महाराज राजा युधिष्ठिर से कहने लगे हैं, हे राजन, इस प्रकार रमा एकादशी के व्रत के प्रभाव से चंद्रभागा दिव्य भोग, दिव्य रूप और दिव्य आभरणों से विभूषित होकर अपने पति के साथ मंदराचल के शिखर पर विहार करती है। हे राजन, मैंने तुम्हारे समक्ष रमा नामक एकादशी का व्रत वर्णन किया है। यह चिंतामणि तथा कामधेनु के समान सब मनोकामनाओं की पूर्ति करवाने वाला है। हे युधिष्ठिर, जैसे कृष्ण पक्ष की एकादशी है वैसे ही शुक्ल पक्ष की भी है, इनमें कोई भेद नहीं करना चाहिए। जैसे सफेद रंग की गाय हो या फिर काले रंग की गाय हो, दोनों का दूध एक सा ही होता है। इसी प्रकार दोनों पक्षों की एकादशियां समान फल देने वाली हैं। जो मनुष्य एकादशी व्रतों का महात्म्य सुनता है, ये सारी कथा सुनता है, वह सब पापों से मुक्त होकर श्री हरि विष्णु भगवान जी के लोक में प्रतिष्ठित होता है। तो इस प्रकार रमा एकादशी के व्रत की कथा का यहीं पर विश्राम होता है। मंदिर श्री बंसी वाले महात्मा यूट्यूब चैनल की ओर से इस कथा को आपने सुना, आप सबका हार्दिक धन्यवाद। कृपया कार्तिक मास महात्म्य की कथाएं भी हमारे चैनल पर आप प्रतिदिन अवश्य सुनते रहें। हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि भगवान की अन्य कथाओं को आप सुन सकें। तो आपका फिर से धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय रमा एकादशी व्रत की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।